हेलो गाइज गुड यूनिंग और टाइम हो रहा है पांच तो मैं जा रही थी फरा बनाने तो मैं यह आपको आज फरा बनाना बताऊंगी तो चलिए शुरू करते हैं कि फरा कैसे बनाया रहता है यह दिखे फ्रेंट मैंने आलू लिया है और यह दाल है और यह आटा है हम आलो के प्राठे बनाते हैं जिस तरह से बनाए होते हैं वैसे वह भी होना चाहिए और दाल और फिर इसके बाद हम पानी लिए हैं एक पतीले में फिर इसके ऊपर यह रख देंगे जिसका मदब छेक होना चाहिए प्लेट में ऐसे बजार में मिलता आप लोग के पास प्राइम होने के लिए यह देखिए फिर इसके बाद आप मैं चल रही हूं बनाने तो सबसे पहले में चावल का आटा लोंगी और इसको मलब बेल के काफी लोग हास से भी इसको बनाते हैं चोटी-चोटी रोटी पर इसको मैं बेल के फिर बनाऊंगी यह देखिए ऐसे कर दाल दो और आलू भी वही नॉर्मल आलू जैसे आप आलू के प्राठे बनाते हो उसी तरह से आलू को बना लो सब चीज उसमें मिक्स करके फिर इसमें भरे जाते हैं करें की ह ändern और याद रहे इसमें आता गेहं का नहीं होता इसमें चावल का आता होता है फरा बनाने के लिए है चावल का आता होता तो इसको मैं देखिए ृबरों गींगी और इसमें जैसे और यह मां fight if प्र कि बेलंगे प goose 002-णितना इस तरह से इसको हम बेल लेंगे यह क्या होता ना आसान होता इससे जल्दी जल्दी होते हैं काफी लोग हास से बनाते हैं ना तो फिर उसमें बहुत टाइम लग जाता और काफी लोग रहते हैं और गाइस मैं अकेले ही बना रही हूं और फ्रव आप किसी से पूछ लेना या बनाए भी होंगे, अकेले नहीं बनाया जाता, बहुत टाइम लगता है, लेकिन मैं यहाँ अकेले ही बना लेती हूं, यह देखे एक ग्लासी है, इस ग्लासी से मैं गोल-गोल काट दूँगी, जो कि देखने में भी अच्छा लगता है, और खाने में भी अच्छा लगता है, और आसान भी होता है, यह देखिए इस तरह से, और जो आदमी लोग हाद से गड़ते हैं, बनाते टिकरियां, वो फिर बहुत ट्राइम लग जाता है, ऐसे मैं अकेले ही बनाती हूं फरा, यह इस तरह से, ऐसे करके, आप इसको ऐसे हटा दीजिए, आप देख सकतो कितने आसानी से निकल जाता है, देखिए, ऐसे निकाल लो, फिर इसके बाद एक एक, छोटी-छोटी रोटी को अलग उठा के रख देते हैं, और अब मैं यह दाल का जो मैं बनाई हूं, मसाले, अब यह दाल का मसाले मैं भरूंगी इसमें, आप इसी तरह से, उसका भी भर सकते हैं, आलू वाला, यह देखिए, चिम्मच लो, फिर इसमें थोड़ा सा डाल के इसको ऐसे बंद कर दो, ताकि हमारा मसाला बाद में गिर अगर आपकी रोटी चिपक गई हो, काटते वक, तो आप चाकू रख लीजिए, उससे आप उठाके, ताकि फटे ना, जो आप छोटी-छोटी रोटी बनाए, ऐसे इस तरह से भरते जाए और रख दीजिए, यह देखिए, मैंने भर के इसको तयार कर दिया, और यह मेरा प पानी गरम होगे, अब मैं इसके उपर डालूँगी, आप अगर दाल का वैसे चिपकता नहीं है थाली में, लेकिन अगर आप आलू का बनाओगे तो थाली में चिपक जाता है, इसलिए आप तेल लगा लेना, ठीक है, यह दाल का है, दाल टाइट होता है, तो इसकर के यह इसमें मैंने रख दिया, अब उसी के जो नीचे हमने पानी रखा है, उसी के भाप से होगा, और थाली से इसको हमने ढख देना है, इस तरह से, अब दिखाते हैं, हमारा फरा बन गया है, पंदरा से बीस मिनट तक उसको हम भाप लगेगा, फरे में यह देखिए, मेरा फरा तैयार है, गैस लाइक जरूर कीजिएगा, अगर मेरी वीडियो,